तो फ्रेंट्स मैं हूं सुजाता और मेरे चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं बनाने जारी हूं गडवाले डिस आलू का जोड तो चलो फ्रेंट्स इसे देखते हैं कैसे बनाते हैं इसमें मैंने 300 ग्राम आलू लिए इसको अच्छे से मैंने दूल के तीन सीटी में अबाल लिया है और उसको फिलके निकालके अलग रख दिया है यहां पर मैंने मीडियम यह बहुत चोटे आलू आपको मेरे दिख रहे है क्योंकि चोटे आलू इसलिए मेरे खेत के अलु है आप मीडियम आकार के आलू भी ले सकते हैं मार्केट में जो भी आप अबिद को अलुण कर लिया है को से यहां पर मेने एक बड़ा प्याज और इसको चॉप कर लिया है है दो मीडियम आकार के टमाट्र को भी चॉप कर लिया है मैं यह पर मैंने मस्टर्ण सीजली आंज जिसे आप राई की दाने भी कहते हैं, दो हरी मिर्चों को काट लिया है, सर्चों का तेल का मैं यहां पर प्रयोग करूँगी, यह मेरा मसाल है जिसमें लाल मिर्च, धनिया और हल्दी पाउडर है, नमक, स्वादनुसा और चुटकी बर हिंका प्रयोग करूँगी, जिन्होंने फ्रेंट्स अभी तक मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं करा है, वो प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब कर लीजिए अभी तक, नहीं करा है जिन्होंने, चलिए देखते हैं इसे हम कैसे बनाते हैं, कि सबसे पहले मालों को अच्छे से मैस करलेंगे लें अपिनाट आ科का रिए आप जाहिए तो कदू कर injura भी ले सकते हैं उससे बहाट क conve た देटे हूँ कैसे हाप कदट से मैस करेंगे अपि कदू कज क कर सकते हैं और हाट tramp sap तप्तक अपनी अपैस करने के रहा क्जिइढ और मेसक और यह पूरी तरह सेरी मैश हो चुका है मैंने कड़ाई में तेल डाल दिया है जिससे तेल अच्छे से गरम हो जाए क्योंकि सर्सों के तेल को गरम होने में थोड़ा टाइम लगता है नहीं तो इसमें महक आती है अच्छे पन की तेल मेरा अच्छे से गरम हो चुका है और भी है कि यहाँ पे मराई के डाने डालूँगी आप चाहे तो अपना जीरा भी ले सकते हैं आपकी जह इद्धे водमें ज्याद चरहां में ज्ञें प्याज को आप इतना बुनिए गए पूरी तरह से चेंज हो जाए आप देख सकते हैं प्याज का पूरी तरह से चेंज हो चुका है ज्यादा ही ब्राउन हो चुका है कि आप इसे ज्यादा ब्राउन मत की जिएगा हीम में इसमें डाल दी अपनी हीम में लास्टमी सले डाल है अव यहारमें आपने अश्चेंज टाल दिये तमाटर को आपको अच्छे से माज़ करना है दिससे आपते तमाटर पूरी तरह से घल जाए तो आपको अग डिमक इसम मसाले में एक्स्ट्रा पुछ नहीं है लाल मिर्च, धनिया और हल्दी पाउडर है आप इस पच्छे से चलाईएगा अब मैं थोड़ा सा पानी डालूंगी इसमें मसाल अच्छे से पक जाए मसाले को तब तक पकाना है कि आपका जो टमाटर हो अच्छे से मैस हो जाए मसाला मेरा पक रहा है भी इसमें थोड़ी सी कसार और बाखी है मैं इसमें थोड़ा सा पानी का प्रियोग और करूंगी पानी मैंने इसमें डाल लिया है तो थोड़ी देर और पकाएंगे जब तक आपका जो तेल है वो ऊपर ना आ जाए देखिए तेल ऊपर आ चुका है मसाला आपका भून चुका है अच्छे से अब मैं अपने आलू इसमें डाल दूंगी पूरे मैस करेवे आलू और आलू को थोड़ा अच्छे से बूनना है पहले आप इसमें पानी नहीं ड जाए और आलू में इतीता तेस्स नहीं आता है इसनले हमें साठाइन रखेगा कि आलू में पहले कभी पानीन डालना चाहिए पहले तोड़ी देर आहसे ही बूनना चाहिए लिश्ब कर देखिया आप देख सकते हैं है हका हर अभी मैं अच्छे से भून रही हूं आएम हर सकते हैं कि थोड़ी देर जाना नहीं 2 मिनिट आप इसे बुणिए गाऊ garbage मिनिट में आपका अच्छे की से बुण जाएं जब आपका अच्छे से बुण जाएं अच aparecer पानी डाला पानी पहले इसमें ज्यादा मात्रा में नहीं डालेंगे आप पहले आप कम ही मात्रा में इसमें पानी का प्रयोग करेंगे कि अदेखें मैं पानी डालकी मैं ज्याधा पानी दालोंगी मैं थोड़ा सा पानी डालोंगी जिससे जो मसाला है वो पूरी तरह से अलु डे आप अब सब लिए अप ऊकर देख 57 अप एसी बनियागा इस में दो मिनिटं भूनियागे ज्यादा नहीं मुनियेगा आपको अगर ऐसे लगे कि आपको मसाला या जो भी आपने जो ग्रेवी है वो नीचे लग रही है आपकी कडाई में तो आप इसमें थोड़ा सा पानी और डाल सकते हैं बढ़ यहां पर मेरी ग्रेवी में मुझे नहीं लग रहा है अच्छा सा मैस हो चुका है अब मैस में ऩू डालूंगी पानी मुझे इतना राखना है कि जितनी ग्रेवी जितनी गाड़ी ग्रेवी मुझे चाहिए आप इसे चमल के साथ खा सकतें नान के साथ खा सकतें यह खाने में बहुत ही होती है गड़भान में बहुत जल्दी बनने वाली साग में से एक है डिस में से एक है देखिए उसमें उबाल आ चुका है इसको ज्यादा उबालने की जरुरत नहीं है आपको क्योंकि आलू आपके अल्रेडी उबले में मसाला आपका हुआ है आप इसे ज्यादा से दो सुकायब मैं से बाउल में सर्फ करने के लिए तयार हूँ आप इसे रोटी चपाती किसी के साथ भी आप सर्फ कर सकते हैं अब प्लीस दोस्तों कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको आलू का जोल कैसा लगा और जिनोंने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं आलू का जोल कैसा लगा अगर आपको पसंद आया वीडियो तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर करना बिलकुल मत भूलिएगा